हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर 14 समिति प्रश्नावली 14.2 से क्वेश्चन नंबर टू सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू देखिए, प्रत्येक आकृति के घूर्णन समिति का क्रम बताइए। तो यहाँ क्वेश्चन में हमें कुछ आकृतियाँ दी गई हैं, हमें इन आकृतियों की घूर्णन समिति का क्रम बताना है। घूर्णन समिति क्या होती है? देखिए, जब हम किसी वस्तु को घुमाते हैं और घुमाने के बाद भी वो वस्तु जब पहली जैसी स्थिति में ही दिखाई दे तो उस वस्तु में घूर्णन समिति होती है। तो ए पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है, हमें देखना है कि इस आकृति में घूर्णन समिति का, का क्रम क्या है। तो देखिए एक बिंदु मैंने यहाँ शीट पे लगाया और एक बिंदु इस आकृति में यहाँ पे लगाया। अब देखिए जब मैं इस आकृति को घुमा रही हूँ इस तरह से, तो देखिए ये बिंदु यहाँ पर आ चुका है। तो देखिए जब मैं इस आकृति को घुमा रही हूँ तो घुमाते हुए जब ये बिंदु दोबारा से यहीं पर आ जाएगा, यानी इसी बिंदु की सीध में आ जाएगा, तो एक घूर्णन पूरा हो जाएगा, यानी एक पूरा चक्कर हो जाएगा। अब हमें देखना है कि इस एक पूरे चक्कर यानी इस एक घूर्णन में ये आकृति कितनी बार सेम बुक जैसी दिखाई दी। जितनी बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई देगी वही इस आकृति की घूर्णन समिति का क्रम होगा। तो चलिए अब इस आकृति को घुमाना शुरू करते हैं। तो देखिए मैं इस आकृति को इस तरह से घुमा रही हूँ तो देखिए ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। दोबारा से मैं घुमा रही हूँ तो देखिए अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से मैंने घुमाया तो देखिए अब अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो यानी एक बार ये आकृति बुक जैसी दिखाई दी, ठीक है। अब दोबारा से घुमाएंगे क्योंकि अभी एक चक्कर पूरा नहीं हुआ ना, ये बिंदु यहाँ पर नहीं आया, ठीक है। तो अब दोबारा से हम इस आकृति को घुमाएंगे तो देखिए घुमा रहे हैं, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर घुमाए बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर घुमाया। अब देखिए अब ये आकृति जो है सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो ये आकृति दो बार बुक जैसी दिखाई दी, ठीक है। और ये बिंदु इस बिंदु की सीध में भी आ चुका है, तो यानी एक चक्कर पूरा हो चुका है। तो इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति दो बार सेम बुक जैसी दिखाई दी। तो इस आकृति की घूर्णन समिति का क्रम क्या है? दो। तो ए पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम दो की घूर्णन समिति, यानी इसमें घूर्णन समिति का क्रम दो है। अब बी पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है, हमें देखना है कि इस आकृति में घूर्णन समिति का क्रम क्या है। तो देखिए जब दो रेखाएं एक दूसरे को इस तरह से काटती हैं तो इस प्रकार बने शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। तो देखिए ये 80 डिग्री का है तो इसके सामने वाला जो एक कोण है ये भी 80 डिग्री का होगा। और एक रैखिक युग्म के दो कोणों का जोड़ 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर देखिए रैखिक युग्म के ये जो दो कोण बन रही हैं इन दोनों कोणों का जोड़ 180 डिग्री होगा। तो देखिए ये 80 डिग्री है तो जो दूसरा कोण है ये 100 डिग्री का होगा। तो देखिए ये 100 डिग्री है तो इसके सामने वाला कोण भी 100 डिग्री का होगा, ठीक है। अब हम इस आकृति को घुमाना शुरू करेंगे। तो देखिए इस आकृति में मैंने अब यहाँ पर बिंदु लगाया है तो इस आकृति को घुमाते हुए जब ये बिंदु दोबारा से इस बिंदु की सीध में आएगा तो एक घूर्णन पूरा हो जाएगा। अब हमें देखना है इस एक घूर्णन में, यानी इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति कितनी बार सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो अब इस आकृति को घुमाना शुरू करते हैं। तो देखिए मैं इस आकृति को इस तरह से घुमा रही हूँ। देखिए ये बिंदु यहाँ पर आ चुका है तो यानी ये आकृति घूम चुकी है। अब देखना है कि देखिए घूमने पर ये जो आकृति आई है, क्या ये सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है? तो देखिए नहीं, बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही, क्योंकि बुक में देखिए यहाँ पर 80 डिग्री का कोण बन रहा है, पर जब मैंने आकृति घुमाई तो यहाँ पर तो 100 डिग्री का कोण बन रहा है, तो ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब दोबारा से इस आकृति को घुमाएंगे तो देखिए दोबारा से मैंने इस आकृति को घुमाया। अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी 80 डिग्री का कोण बन रहा है, यहाँ 80 डिग्री है तो यहाँ भी 80 डिग्री होगा, और बुक में भी देखिए यहाँ पर ऊपर 80 डिग्री का कोण बन रहा है, तो ये सेम बुक जैसी दिखाई दी एक बार, ठीक है। फिर दोबारा से इस आकृति को घुमाएंगे क्योंकि अभी एक चक्कर पूरा नहीं हुआ है। दोबारा से हमने इस आकृति को घुमाया, देखिए अब अब ये बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही, क्योंकि बुक में देखिए यहाँ 80 डिग्री का कोण बन रहा है और यहाँ पर 100 डिग्री का कोण बन रहा है, तो ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर दोबारा से इस आकृति को घुमाएंगे तो देखिए हमने दोबारा इस आकृति को घुमाया, अब ये देखिए सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। बुक में भी यहाँ 80 डिग्री का कोण बन रहा है और यहाँ पे भी 80 डिग्री का कोण बन रहा है। तो देखिए ये दूसरी बार सेम बुक जैसी दिखाई दी और ये बिंदु इस बिंदु की सीध में आ चुका है, तो यानी एक पूरा चक्कर हो चुका है। तो इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति दो बार सेम बुक जैसी दिखाई दी है। तो इस आकृति की घूर्णन सममिति का क्रम क्या है? दो। तो बी पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम दो की घूर्णन सममिति है। अब सी पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है, हमें देखना है इस आकृति में घूर्णन सममिति का क्रम क्या है। अब देखिए इस आकृति में मैंने यहाँ पर बिंदु लगाया है। अब जब ये बिंदु घूमते हुए दोबारा से यहीं पर आ जाएगा तो एक पूरा चक्कर हो जाएगा। अब मुझे देखना है कि इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति कितनी बार सेम बुक जैसी दिखाई दी है। तो देखिए इस आकृति में ये एक दो तीन, तीन शीर्ष हैं। अब मैं इस आकृति को घुमाना शुरू करती हूँ तो देखिए मैं इस आकृति को इस तरह से घुमा रही हूँ तो देखिए ये आकृति अभी बुक जैसी नहीं दिखाई दी, दोबारा से घुमाया बुक जैसी नहीं दिखाई दी। देखिए आकृति घूम रही है क्योंकि बिंदु यहाँ पर आ चुका है। तो देखिए दोबारा से मैं इस आकृति को घुमा रही हूँ, फिर से घुमा रही हूँ। अब देखिए ये शीर्ष जो है घूमते हुए यहाँ पर आ चुका है, आ गया। अब देखिए अब ये आकृति जो है सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ये एक बार आकृति बुक जैसी दिखाई दी, फिर दोबारा से घुमाएंगे देखिए तो ये आकृति बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही है, फिर से हम घुमा रहे हैं ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी।
फिर घुमाया, अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ये आकृति दो बार बुक जैसी दिखाई दी। फिर दोबारा से इस आकृति को घुमाना शुरू करेंगे क्योंकि अभी एक पूरा चक्कर नहीं हुआ है, ये बिंदु इस बिंदु के सीध में नहीं आया। तो दोबारा से हम इस आकृति को घुमा रहे हैं तो देखिए अभी बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही है, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो देखिए तीन बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी और ये एक पूरा चक्कर हो चुका है क्योंकि ये बिंदु इस बिंदु की सीध में आ चुका है। तो देखिए इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति तीन बार सेम बुक जैसी दिखाई दी है। तो इस आकृति में घूर्णन समिति का क्रम क्या है? तीन। तो सी पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम तीन की घूर्णन समिति है। अब डी पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है, इसमें देखना घूर्णन समिति का क्रम क्या है। अब देखिए इस आकृति में मैंने यहाँ पर बिंदु लगाया, जब मैं इस आकृति को घुमाऊँगी और घुमाते हुए जब ये बिंदु दोबारा से यहीं पर आ जाएगा तो एक पूरा चक्कर हो जाएगा और इस एक पूरे चक्कर में हमें देखना है ये आकृति कितनी बार सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो अब इस आकृति को घुमाना शुरू करते हैं। तो देखिए मैं इस आकृति को घुमा रही हूँ, देखिए ये बिंदु यहाँ आ चुका है तो ये आकृति घूम चुकी है। तो देखिए मैंने इस आकृति को घुमाया, ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। दोबारा से इस आकृति को घुमाया, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही है। फिर से घुमाया, अभी भी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर घुमाया, अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो एक बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी, फिर दोबारा से इस आकृति को घुमाएंगे तो देखिए अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से घुमाया, अभी ये आकृति बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर दोबारा से घुमाया, अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो दो बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी। फिर से घुमाएंगे क्योंकि अभी एक पूरा चक्कर नहीं हुआ, ये बिंदु जो है यहाँ नहीं आया अभी। तो दोबारा से घुमाएंगे तो देखिए घुमा रहे हम इस आकृति को, ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही। फिर घुमाया, बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब घुमाया, अब देखिए अब ये सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो तीन बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी। फिर दोबारा से इस आकृति को घुमाएंगे, देखिए अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से घुमाया, ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से घुमाया, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब ये सेम बुक जैसी दिखाई दी। तो देखिए चार बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी और एक पूरा चक्कर हो चुका है क्योंकि ये बिंदु इस बिंदु की सीध में आ चुका है। तो देखिए इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति चार बार सेम बुक जैसी दिखाई दी है। तो इस आकृति में घूर्णन समिति का क्रम है चार। तो डी पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम चार की घूर्णन समिति है। अब ई पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है, ठीक है, इसमें हमें देखना है कि घूर्णन समिति का क्रम क्या है। अब इस आकृति में देखिए मैंने यहाँ पर बिंदु लगाया है। अब मैं इस आकृति को घुमाना शुरू करती हूँ तो देखिए अब मैं इस आकृति को घुमा रही हूँ तो देखिए अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही। फिर से मैंने घुमाया, अभी भी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही। फिर घुमाया, ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी।
अब देखिए, अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है, ठीक है। बुक में जैसी है सेम वैसी दिखाई दी। तो एक बार ये आकृति बुक जैसी दिखाई दी, ठीक है। दोबारा से घुमाएंगे क्योंकि अभी एक पूरा चक्कर नहीं हुआ, ये बिंदु अभी घूमते हुए यहाँ पर नहीं आया। तो दोबारा से हम घुमाएंगे तो देखिए घुमाया, ये अभी बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, दोबारा घुमाया, अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है, ठीक है। तो दो बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी, फिर से घुमाएंगे तो देखिए घुमाया, अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, फिर ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी अभी, फिर घुमाया, अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो तीन बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी। अभी दोबारा घुमाएंगे क्योंकि ये बिंदु यहाँ नहीं आया, अभी एक चक्कर पूरा नहीं हुआ। दोबारा से घुमाया तो देखिए अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब ये फिर से सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो चार बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी और एक पूरा चक्कर हो चुका है क्योंकि ये बिंदु इस बिंदु के सिर पे आ चुका है। तो इस एक पूरे चक्कर यानी एक घूर्णन में ये आकृति चार बार बुक जैसी दिखाई दी। तो इसमें क्रम चार की घूर्णन सममिति है। तो ई पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम चार की घूर्णन सममिति है। अब एफ पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है। अब इसमें घूर्णन सममिति का क्या क्रम है हमें ये देखना है। तो देखिए इस आकृति में मैंने यहाँ पर बिंदु लगाया है। जब मैं इस आकृति को घुमाऊंगी और घूमते हुए बिंदु जब दोबारा से यहाँ पर आ जाएगा तो एक पूरा चक्कर हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए इस आकृति को घुमाना शुरू करते हैं। अब देखिए इस आकृति में एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच शीर्ष हैं, ठीक है। अब मैं इस आकृति को घुमा रही हूँ तो देखिए जब मैं इस आकृति को ऐसे घुमा रही हूँ तो देखिए अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर दोबारा से घुमा रही हूँ, अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए जब ये शीर्ष यहाँ पर आ जाएगा ना तब ये सेम बुक जैसी दिखाई देगी। तो देखिए अब ये शीर्ष यहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया, तो देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी। तो एक बार ये आकृति बुक जैसी दिखाई दी, दोबारा से घुमाएंगे हम इस आकृति को क्योंकि ये बिंदु अभी घूमते हुए यहाँ पर नहीं आया, एक पूरा चक्कर नहीं हुआ। तो इस आकृति को अब दोबारा से घुमा रहे हैं, अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब ये जब शीर्ष यहाँ आ जाएगा ना तब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई देगी। तो देखिए अब ये आकृति जो है सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो दो बार ये आकृति बुक जैसी दिखाई दी, फिर दोबारा से घुमाना शुरू करेंगे, देखिए अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब ये सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो देखिए तीसरी बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी, अभी फिर से घुमाएंगे क्योंकि एक चक्कर पूरा नहीं हुआ अभी, फिर घुमाया देखिए इस आकृति को, अभी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया। अब देखिए अभी आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो चार बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी। अब फिर से घुमाएंगे इस आकृति को, देखिए क्योंकि ये बिंदु अभी यहाँ पे नहीं आया, तो देखिए दोबारा से घुमा रहे इस आकृति को हम, अभी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर से घुमाया, अभी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो पाँच बार जो है ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी और एक चक्कर पूरा हो चुका है क्योंकि ये बिंदु घूम के दोबारा यहीं पर आ चुका है। ठीक है तो अब देखिए इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति पाँच बार सेम बुक जैसी दिखाई दी है। ठीक है तो इसमें क्रम पाँच की घूर्णन समिति है। तो एफ़ पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम पाँच की घूर्णन समिति है। अब जी पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है, इसमें घूर्णन समिति का क्रम देखना है क्या है। अब देखिए इस आकृति में मैंने यहाँ पर बिंदु लगाया। अब जब मैं इस आकृति को घुमाऊँगी और घुमाते हुए जब ये बिंदु दोबारा से यहाँ पर आ जाएगा तो एक पूरा चक्कर हो जाएगा, ठीक है। अब इस आकृति में देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः शीर्ष हैं, ठीक है। अब मैं इस आकृति को घुमाती हूँ तो देखिए घुमाना मैं शुरू कर रही हूँ इस आकृति को। देखिए मैं इस आकृति को घुमा रही हूँ तो देखिए बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए जब ये वाला शीर्ष यहाँ पर आ जाएगा तो ये सेम बुक जैसी दिखाई देगी। देखिए अब मैंने घुमाया, अब ये आकृति देखिए सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो एक बार ये आकृति बुक जैसी दिखाई दी, दोबारा से घुमाएँगे क्योंकि अभी एक पूरा चक्कर नहीं हुआ, ये बिंदु अभी यहीं पर है। जब घूमते हुए यहाँ आएगा तब एक पूरा चक्कर होएगा। तो दोबारा से हम एक इस आकृति को घुमा रहे हैं तो देखिए अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, दोबारा से घुमाया, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब ये जब शीर्ष यहाँ पर आ जाएगा तो ये सेम बुक जैसी दिखाई देगी। तो देखिए अब अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो दो बार ये आकृति बुक जैसी दिखाई दी, दोबारा से हम इस आकृति को घुमा रहे हैं, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब ये तीसरी बार फिर से सेम बुक जैसी दिखाई दी, फिर दोबारा से घुमाएँगे क्योंकि अभी एक पूरा चक्कर नहीं हुआ, घुमा रहे हैं तो देखिए ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब ये शीर्ष यहाँ पर आ चुका है तो ये अब सेम बुक जैसी दिखाई दी। तो चार बार ये सेम बुक जैसी दिखाई दी, फिर से घुमा रहे हैं, अभी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब जब ये शीर्ष यहाँ पर आ जाएगा तो देखिए अब ये बुक जैसी दिखाई देगी। तो देखिए अब ये सेम बुक जैसी दिखाई दी, पाँच बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी। दोबारा से घुमाएँगे क्योंकि एक पूरा चक्कर नहीं हुआ, फिर घुमाया, अभी भी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी, फिर घुमाया, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। अब देखिए अब जब ये शीर्ष यहाँ पर आ चुका है तो देखिए अब ये सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। तो छः बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी और ये एक पूरा चक्कर हो चुका है क्योंकि ये बिंदु इस बिंदु की सीध में आ चुका है। तो देखिए इस एक पूरे चक्कर में आकृति छः बार सेम बुक जैसी दिखाई दी है, तो इसमें क्रम छः की घूर्णन समिति है। तो जी पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम छः की घूर्णन समिति है। अब एच पार्ट में देखिए ये आकृति दी गई है, इसमें हमें देखना है घूर्णन समिति का क्रम क्या है। अब देखिए इस आकृति में एक बात ध्यान दीजिए कि इस आकृति में एक टांग इस तरह से सीधी नीचे की तरफ है, इस बात को आपने ध्यान देना। अब देखिए इस आकृति में मैंने यहाँ इस अंगूठे की सीध में एक बिंदु लगाया है, ठीक है। अब जब मैं इस आकृति को घुमाऊंगी और घूमते हुए जब ये बिंदु दोबारा से यहाँ पर आ जाएगा इस वाले बिंदु की सीध में, तो एक पूरा चक्कर हो जाएगा, ठीक है। अब इस आकृति को घुमाना शुरू करते हैं तो देखिए मैंने इस आकृति को घुमाया, ये बिंदु यहाँ पर आ गया ना तो देखिए आकृति घूम रही है। तो देखिए मैंने इस आकृति को घुमाया, ये भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से घुमाया, अभी भी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर घुमाया, अभी भी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी। देखिए क्योंकि बुक में ये टांग सीधी इस तरह से नीचे की तरफ है, एक टांग। फिर से घुमाया, अभी भी ये बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से घुमाया, अब देखिए अब ये आकृति जो है सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है। बुक में देखिए एक टांग ऐसे सीधी नीचे की तरफ है और यहाँ भी एक टांग सीधी नीचे की तरफ है, ठीक है। तो एक बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी। दोबारा घुमाएंगे क्योंकि अभी एक पूरा चक्कर नहीं हुआ, ये बिंदु घूम के अभी दोबारा यहाँ पे नहीं आया, ठीक है। फिर घुमाएंगे तो देखिए घुमाया, अभी ये आकृति सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से घुमाया, अभी भी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी नहीं बुक जैसी दिखाई दी। फिर सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही, घुमाया। अब देखिए अब ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है, क्योंकि बुक में भी देखिए, बुक में यहाँ ऐसे एक टांग सीधी नीचे की तरफ है और यहाँ भी एक टांग इस तरह से सीधी नीचे की तरफ है। तो दो बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी, ठीक है। फिर दोबारा से घुमाएंगे क्योंकि अभी एक पूरा चक्कर नहीं हुआ है। दोबारा से घुमाया, अभी भी ये सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दी। फिर से घुमाया, अभी भी देखिए सेम बुक जैसी नहीं दिखाई दे रही। फिर घुमाया, अभी भी बुक जैसी नहीं दिखाई दी, अभी भी नहीं सेम बुक जैसी दिखाई दे रही। अब देखिए अब ये आकृति जो है सेम बुक जैसी दिखाई दे रही है, क्योंकि यहाँ देखिए एक टांग सीधी नीचे की तरफ है और बुक में भी सीधी एक टांग नीचे की तरफ है, ठीक है। तो तीन बार ये आकृति सेम बुक जैसी दिखाई दी है और एक पूरा चक्कर हो चुका है, क्योंकि ये बिंदु घूम कर दोबारा इस बिंदु की सीध पे आ चुका है। तो देखिए इस एक पूरे चक्कर में ये आकृति तीन बार सेम बुक जैसी दिखाई दी है, तो इसमें क्रम तीन की घूर्णन समिति है। तो एच पार्ट का आंसर है कि इसमें क्रम तीन की घूर्णन समिति है। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर टू सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.